नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। आपको बता दें कि इस वक्त की बड़ी अपडेट सामने आ रही है लोकसभा चुनावों को लेकर के। दरअसल आपको बता दें कि आज शाम को कई सारे News चैनल्स में एग्जिट पोल दिखाए जाएंगे। आपको बता दें कि इन एग्जिट पोल को लेकर के चर्चा भी होगी, जिससे कि कांग्रेस पार्टी ने साफ किनारा कर लिया है। ऐसे में BJP लगातार कांग्रेस पार्टी और Rahul Gandhi पर जमकर हमलावर है। बता दें कि BJP ने तो साफ तौर से यह कह दिया है कि कांग्रेस पार्टी को यह दिखाई दे रहा है कि इस बार कितनी ज्यादा उनकी प्रचंड हार होने वाली है, जिसकी वजह से कांग्रेस ने यह फैसला लिया है कि उनके प्रवक्ता किसी भी News चैनल के टीवी डिबेट में नहीं जाने वाले। आपको बता दें कि न सिर्फ गृह मंत्री Amit Shah बल्कि सीधे तौर पर अगर हम बात BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की करें तो उन्होंने भी कांग्रेस पार्टी पर जोरदार हमला बोला है। आपको बता दें कि कांग्रेस ने एग्जिट पोल को लेकर होने वाली टीवी डिबेट्स में शामिल नहीं होने का फैसला लिया है। पार्टी प्रवक्ता पवन खेड़ा ने कहा कि कांग्रेस टीआरपी के खेल का हिस्सा नहीं बनना चाहती। साथ ही खेड़ा ने यह भी कहा कि मतदान के परिणाम मशीनों में कैद हो चुके हैं। 4 जून को परिणाम सबके सामने होंगे। इसके बाद कांग्रेस पार्टी टीवी डिबेट्स में शामिल होगी। ऐसे में कांग्रेस के इस फैसले पर तंज कसते हुए गृह मंत्री Amit Shah ने कहा कि एग्जिट पोल में कांग्रेस की बड़ी हार होगी, इसलिए वो मीडिया का सामना नहीं कर सकते। इसी के साथ ही आगे और भी सुनिए कि गृह मंत्री Amit Shah ने कांग्रेस के इस फैसले को लेकर के क्या कहा है।
कि कांग्रेस पार्टी कल एग्जिट पोल पर डिस्कशन का बहिष्कार कर रही है। कई समय से कांग्रेस पार्टी डिनायल मोड में आ रही है। ये पूरा इलेक्शन ये कैंपेन करते रहे कि हमारा बहुमत आने जा रहा है, बहुमत आने जा रहा है। अब उनको भी स्थिति मालूम है कि कल के चुनाव के बाद आने वाले एग्जिट पोल में इनकी प्रचंड हार होने वाली है और किस मुंह से वो मीडिया को फेस करे, इसलिए एग्जिट पोल की पूरी एक्सरसाइज को ही नकार रहे हैं कि एग्जिट पोल का कोई मतलब नहीं है, 4 तारीख को परिणाम आने हैं। एग्जिट पोल कई समय से चल रहा है, हर बार वो हिस्सा लेते हैं, मगर इस बार हार के कारण एक्सप्लेन न कर पाने की स्थिति में वो इसका बहिष्कार कर रहे हैं। और कांग्रेस पार्टी वैसे भी जब से Rahul Gandhi मुख्य व्यवस्था में आए हैं कांग्रेस पार्टी की डिनायल मोड में जी रही है। सुप्रीम कोर्ट से कोई अनुकूल जजमेंट नहीं आता है तो न्यायिक व्यवस्था पर सवाल खड़े कर देना, इलेक्शन कमीशन की प्रोसेस पर सवाल खड़े कर देना, ईवीएम पर सवाल खड़े कर देना, पार्लियामेंट में बहस करने की जगह पार्लियामेंट छोड़कर भाग जाना, संवैधानिक पदों की अवहेलना करना, इनकी मिमिक्री करना और एजेंसियों पर भी सवाल खड़ा करना। मुझे लगता है कि Rahul Gandhi के कांग्रेस में मुख्य व्यवस्था में आने के बाद कांग्रेस देश की सभी प्रकार की संस्थाएं, चाहे मीडिया हो, चाहे न्यायिक व्यवस्था हो, चाहे पार्लियामेंट हो, चाहे संवैधानिक पद पर बैठे हुए लोग हो, चाहे एजेंसियां हो, सबके सामने डिनायल मोड में आ चुकी है। ये इसी का परिणाम है कि ये कल के एग्जिट पोल का बहिष्कार कर रहे हैं। मैं कांग्रेस के नेताओं को कहना चाहता हूं कि शुतुरमुर्ग वृत्ति से कभी किसी का फायदा नहीं होता। डटकर हार का सामना करना चाहिए, आत्मचिंतन करना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी ने भी कई चुनाव हारे, मगर हमने कभी मीडिया का बहिष्कार नहीं किया, एग्जिट पोल का बहिष्कार नहीं किया। मुझे पूरा विश्वास है कि आने वाले दिनों में जो एग्जिट पोल होगा वो 400 पार के भारतीय जनता पार्टी के नारे को जमीन पर उतारने वाले नतीजे लेकर आएगा।
आपको बता दें, जाहिर तौर पर गृह मंत्री Amit Shah ने ये कहा है कि काफी समय से जो कांग्रेस पार्टी है वो डिनायल मोड में ही रही है। कांग्रेस ने पूरे चुनाव में अपना बहुमत आने का जमकर प्रचार किया, लेकिन अब उनको भी स्थिति मालूम है कि कल के मतदान के बाद एग्जिट पोल में उनकी प्रचंड हार होने वाली है और किस मुंह से कांग्रेस मीडिया का सामना करेगी। इसलिए कांग्रेस इस पूरी एक्सरसाइज को यह कहकर के नकार रही है कि एग्जिट पोल का कोई औचित्य नहीं, कोई मतलब नहीं है। हर बार कांग्रेस एग्जिट पोल में हिस्सा लेती है, लेकिन इस बार हार को बयां न कर पाने की स्थिति में वो इसका बहिष्कार कर रही है। इतना ही नहीं, आपको बता दें सीधे तौर पर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने भी इस पूरे मामले को लेकर के कांग्रेस पार्टी पर बड़ा हमला बोला। बता दें कि जेपी नड्डा ने यह कहा कि ये जो कांग्रेस का फैसला है वो ये बताता है कि कांग्रेस ने हार मान ली है, इसमें कुछ नई बात नहीं है। आमतौर पर कांग्रेस तब एग्जिट पोल से बाहर हो जाती है जब उसे लगता है कि एग्जिट पोल उनके पक्ष में नहीं आने वाले। कांग्रेस का पाखंड किसी से छिपा नहीं है, इसलिए सातवें चरण में उनके लिए कोई भी अपना वोट बर्बाद ना करे। सुनिए जेपी नड्डा ने आगे और क्या कहा।
में हमारा कोई प्रवक्ता नहीं जाएगा, कांग्रेस ने साफ किया है।
इसलिए कि एग्जिट पोल में सच्चाई जब आती है तो सच्चाई से भागते हैं। Coming events cast their shadow before, आने वाली घटनाएं अपना संकेत पहले दे देती हैं। तो वो ठीक है, उनको आखिर एग्जिट पोल पे कुछ आ जाता है तो उससे क्या सरकार बनती है क्या?
क्या उससे कोई चुनाव के नतीजे असर करते हैं? क्या नहीं करते हैं। लेकिन आपको विश्वास ही नहीं है, क्योंकि आपने इतने दिन तक, डेढ़ महीने तक आप झूठ पर ही पर चलते रहे और आप लोगों को गुमराह करने के लिए लगे रहे। अब सच्चाई सामने आने वाली है तो आप डर गए।
सर, जो अनुभव क्या है उनके एक साल की एकजुटता के बारे में?
ऐसा है, देखिए उनके बारे में आप बड़े स्पष्ट शब्दों में आप देखते हैं कि आज India अलायंस की बैठक होगी, साथ में नीचे आता है ममता नहीं आएगी, फलाने नहीं आएंगे, ढमकाने नहीं आएंगे। तो ये अनसाइंटिफिक अलायंस है, ये अवसरवादी का अलायंस है, ये ज्यादा दिन चलने वाला नहीं होता और ये टेम्पररी होता है। ये तो एक, एक जमावड़ा है भ्रष्टाचारियों का, ये जमावड़ा है परिवारवाद की राजनीति को आगे बढ़ाने वालों का, ये इसी तरीके से समाप्त होगा।
सर,
इतना ही नहीं, पार्टी के जो राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं शहजाद पूनावाला, उन्होंने भी इस पूरे मामले को लेकर के कांग्रेस पार्टी को जमकर के घेरा है। उन्होंने आप, अपने सोशल मीडिया साइट पर एक पोस्ट किया है वीडियो, जहां पर उन्होंने ये कहा है कि कांग्रेस ने आज एग्जिट पोल की बहस से बाहर निकलने का फैसला किया है। इससे साफ पता चलता है कि उन्हें पहले से ही डर है कि 4 जून को उनके सामने क्या आने वाला है। ये उनके पतन का एक और संकेत है। इतना ही नहीं, शहजाद पूनावाला ये भी लिखते हैं कि पहले वो ईवीएम और इलेक्शन कमीशन को दोष देते हैं, इसके बाद एग्जिट पोल को दोष देते हैं और बाद में देश की जनता को ही वो दोष दे देते हैं। ये कांग्रेस की मानसिकता को दर्शाता है जो मीडिया सहित हर संस्था को कमजोर करती है। आपको बता दें, दरअसल लोकसभा चुनाव 2024 के सातवें और अंतिम फेज में शनिवार यानी कि 1 जून को 7 राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश की सत्तावन सीटों पर वोटिंग होनी है। 542 लोकसभा सीटों के लिए छठे फेज तक चार सौ पिचासी सीटों पर मतदान हो चुका है और 1 जून को आखिरी यानी कि सत्तावन सीटों पर वोटिंग होनी है। लेकिन इससे पहले टीवी डिबेट को लेकर के और एग्जिट पोल को लेकर के किस तरीके का फैसला कांग्रेस पार्टी की ओर से लिया गया है, खुद सुन लीजिए कि कांग्रेस पार्टी के जो प्रवक्ता हैं पवन खेड़ा, उन्होंने क्या कहा है।
अभी हम सट्टा बाजार में थोड़ी भाग लेंगे। अभी सट्टा बाजार वालों को जो करना है करते रहें। वोटर ने वोट दे दिया, वोट मशीन में कैद है, हमें आपको जो अंदेशा जो है वो है, चार जून को मालूम पड़ ही जाएगा। अब इसमें चैनल्स की टीआरपी बढ़ाने का काम तो पॉलिटिकल पार्टीज हम तो आश्वस्त हैं, India गठबंधन का हर सदस्य आश्वस्त है, इंटरनल असेसमेंट हमारी बिल्कुल मजबूत है, हमारे चेहरे पे मुस्कान है। लेकिन अब ये कोई भी बहस या कोई भी डिबेट जनता को थोड़ा ज्ञानवर्धन हो सके तो तो ठीक है। अब इसमें क्या ज्ञानवर्धन होगा कि वहां हम मुर्गे लड़ा रहे हैं, ये तो कोई समझ में आती नहीं है बात, कि कोई मुद्दा नहीं है। जिसने जिसको वोट दिया उसको मालूम है और जिसको वोट मिला उसको चार जून को मालूम पड़ जाएगा। तो अब ये स्पेकुलेशन करना मुझे नहीं लगता कि किसी पॉलिटिकल पार्टी को इसमें पड़ना चाहिए।
आपको बता दें, हालांकि कांग्रेस पार्टी ने जिस तरीके से कहा है, आपने सुना कि उन्होंने अपने तमाम प्रवक्ताओं को ये साफ आदेश दे दिया है कि वो किसी भी टीवी डिबेट में नहीं जाएंगे जहां पर एग्जिट पोल को लेकर के बहस होगी। उनका कहना है कि 4 जून को जब नतीजे सबके सामने आएंगे तब वो टीवी डिबेट में हिस्सा लेंगे। जहां पर कांग्रेस की ओर से ये फैसला लिया गया, तो वहीं अगर बात हम India अलायंस की करें तो यहां पर Rahul Gandhi ये कहते हैं कि India अलायंस जो है वो सरकार बनाने जा रही है, यानी कि सीधे तौर पर उन्होंने सरकार बनाने का दावा पेश कर दिया है। लेकिन एग्जिट पोल में हिस्सा न लेकर के कई सारे सवाल कांग्रेस पार्टी ने खड़े कर दिए हैं, जिसको लेकर के BJP एक के बाद एक हमलावर नजर आ रही है। आपको बता दें, जिस तरीके से ये जो फैसला लिया गया है, कुछ लोगों ने तो ये तक कह दिया है कि कांग्रेस पार्टी शायद अपनी हार मान चुकी है और एग्जिट पोल का सामना करने की स्थिति में नहीं है, जिसकी वजह से उनके प्रवक्ता और उनके नेताओं के द्वारा यह फैसला लिया गया है। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव के सातवें चरण की वोटिंग शाम 6 बजे तक मतदान खत्म हो जाएगा। मतदान खत्म होने के आधे घंटे बाद एग्जिट पोल के नतीजे आने शुरू हो जाएंगे और एग्जिट पोल में बताया जाएगा कि किस राज्य में कौन सी पार्टी कितनी सीटें जीत रही हैं। इन्हीं एग्जिट पोल में देश की राजधानी Delhi के भी नतीजे बताए जाएंगे। ऐसे में 1 जून को शाम 6:30 बजे के बाद एग्जिट पोल के नतीजे जारी किए जाएंगे। आपको बता दें कि जो अंतिम चरण का चुनाव है उसमें उत्तर प्रदेश की सीटें शामिल हैं। इसके अलावा पंजाब, बंगाल की सीटें भी शामिल हैं, जहां पर आज सुबह से ही मतदान शुरू हो चुकी है और इस प्रक्रिया में देश की जनता भी बढ़ चढ़ करके हिस्सा ले रही है। ऐसे में आपको बता दें कि कई सारे दिग्गज नेता और अभिनेता भी इस वक्त चुनावी मैदान में है। फिर चाहे हम बात प्रधानमंत्री Narendra Modi की करें, कंगना रनौत की करें, रवि किशन की करें, ऐसे कई सारे दिग्गज नेता हैं जो कि अंतिम चरण के चुनावी फेज में मैदान में है। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।